Patna के लोग भी अब Marine Drive का मजा ले सकेंगे। इस परियोजना का पहला चरण पूरा हो चुका है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज इसका उद्घाटन करेंगे। पटना गंगा ड्राइव वे नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी परियोजना है। इसके तहत गंगा किनारे बन रहे जेपी गंगा पथ का काम तेजी से चल रहा है। दीघा से पीएमसीएच तक करीब साढ़े सात किलोमीटर की सड़क तैयार है, जिसका नीतीश कुमार आज उद्घाटन करेंगे। atalpath से जुड़ने के कारण अब लोग आसानी से गांधी मैदान से आर ब्लॉक पहुंच जाएंगे। वहीं j.psetu से जुड़े होने के कारण उत्तर बिहार के लोग भी आसानी से गांधी मैदान और आर ब्लॉक पहुंच सकेंगे। इसके साथ ही पीएमसीएच से aims जाना बहुत ही आसान हो जाएगा। इससे लोगों को जाम से भी मुक्ति मिलेगी।
माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों द्वारा जेपी गंगा पथ का जो फेज वन है उसका उद्घाटन किया जा रहा है। इसमें atalpath की से भी इसकी कनेक्टिविटी को हम लोग उस दिन लोकार्पण करने जा रहे हैं। तो atalpath से जेपी गंगा पथ जुड़ेगा और जेपी गंगा पथ का जो पहला कनेक्शन है एन सिन्हा इंस्टीट्यूट का जो गांधी मैदान पोर्शन है वहाँ से जुड़ेगा और पीएमसीएच को भी हम लोग कनेक्ट कर रहे हैं, लेकिन अभी उसको इमरजेंसी सर्विसेज के लिए ओपन करेंगे, जो एम्बुलेंस हैं बाकी चीज़ें हैं उसके लिए। साथ ही साथ इसके अलावा मीठापुर का जो आर ओ बी है जो करबिगहिया से जोड़ता है उसको भी चौबीस तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी उसका लोकार्पण करने जा रहे हैं। तो दो बहुत ही प्रतीक्षित योजना, खास करके जेपी गंगा पथ जो जिसको पिछले वर्ष हम लोग दो हज़ार करोड़ रुपया की योजना देकर स्पीडअप किए थे, उसका पहला फेज हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं और दूसरा मीठापुर आर ओ बी, दोनों ही योजना पटना के आवागमन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। खास करके जेपी गंगा पथ जिसको उत्तर बिहार से हम लोग पटना शहर को सीधे कनेक्टिविटी मिलेगी और जेपी गंगा पथ अब j.psetu से भी डायरेक्ट जुड़ जाएगा। हम लोगों ने जगह जगह पर जहाँ पर शार्प टर्निंग है, जो चीज़ें हैं, यहाँ पर ट्रैफिक का मर्जिंग होगा वहाँ पर स्पीड ब्रेकर दिया जाएगा। बाकी पूरे ऑल अलोंग स्पीड ब्रेकर दिया नहीं जाता है।
सबसे ज़्यादा खतरा जो है बाइकर्स जो चलाते हैं, बाइकर्स गैंग,
स्पीडोमीटर भी लगेगा क्या?
देखिए अभी उसके बारे में भी हम लोग जब चूँकि जेपी गंगा पथ को हम लोगों ने atalpath को देखा है, इसमें कई जगह देखिए जो भी अभी तक चार से पाँच दुर्घटनाएं घटी हैं atalpath पे, उसका मुख्य विषय रहा कि रॉन्ग साइड का मूवमेंट।
उसके लिए क्या किया जा रहा है?
अभी तक कोई स्पीड के कारण कोई जो भी रॉन्ग साइड आए हैं और स्पीड में आए हैं तो तो ये तो थोड़ा अवेयरनेस का भी पार्ट है, लेकिन फिर भी हम लोग atalpath को लेकर जिस प्रकार से प्रॉब्लम्स आए हैं उसको लेकर हम लोग चिंतित हैं और हम लोगों ने उसके लिए atalpath के लिए भी क्या क्या चेंज ऑफ प्लान किया जा सकता है उस पर भी काम कर रहे हैं। और ख़ास करके जेपी गंगा पथ से जब अब जुड़ रहा है तो ट्रैफिक व्यवस्था की दृष्टि से भी यहाँ पर कुछ हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी से उस पर बताया है और बाकी यहाँ पर पुलिस की दृष्टि से भी चेक पोस्ट बनाने की बात है। देखिए।
Patna से हमारे सहयोगी शक्ति जुड़ चुके हैं। शक्ति, बताएं कि मुख्यमंत्री कितने बजे उद्घाटन करेंगे और इससे लोगों को किस तरह का फायदा मिलेगा?
जी, आपको बता दें पल्लवी की जो आज मुख्यमंत्री जो है दो योजनाओं का जो है Patna में जो है उद्घाटन करेंगे। एक पहला योजना तो है साढ़े चार बजे के करीब है, जो कि मीठापुर ओवर ब्रिज है, उसको जो है उसका उद्घाटन करेंगे। और सबसे अहम और मुख्य बात है कि आज जो है जेपी जो सेतु पुल है उससे से सटते हुए जो है एक एलिवेटेड रोड जो है Marine Drive, जो आपको बता दें कि पहले मुंबई के लोग जो है वो Marine Drive का नजारा देखते थे, कि अब जो है बिहार खास करके Patna वासी जो है वो भी जो है अब Marine Drive का मजा ले पाएंगे, क्योंकि गंगा के किनारे जो है करीब तकरीबन बीस के पॉइंट फाइव किलोमीटर की लंबी जो है फोर लेन की जो है वो एक सड़क होगी, जो गंगा के किनारे से जो है अशोक राजपथ के पैरेलल जो है दी, जो है दीदारगंज से लेके जो दीघा से लेके दीदारगंज के, के बीच में बनाई जाएगी। हालांकि अभी जो है पुल का जो पूरा पूरा काम जो है वो j.psetu से लेके पीएम सच तक ही पूर्ण हो पाया है। और आज जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो शाम पांच बजे जो है इसका उद्घाटन करेंगे और उसके बाद जो है बिहार के लोगों को ये समर्पित हो जाएगा। आपको बता दें कि j.psetu से जब बिहार उत्तर बिहार के खास करके लोग जब Patna आते हैं तो उन्हें जो है Patna के अंदर जो है भारी जाम का जो है सामना करना पड़ता है, खास करके जब वो कोई मरीज अगर जो, जो होते हैं जिन्हें हार्ट या से जो इमरजेंसी जो पेशेंट होते हैं वो जब उत्तर बिहार से Patna आते हैं उन्हें aims Patna aims जाना होता है या Patna पीएमसीएच जाना होता है, तो उन्हें जो है जैसे j.psetu से शहर में एंट्री करते हैं जो उन्हें भयंकर जाम का सामना जो है आए दिन करना पड़ता है। इससे जो है निजात मिल जाएगी। खास करके जो, जो Patna aims से जो है मात्र बीस मिनट में दूरी जो है j.psetu से जो है कर लिया जाएगा और जो j.psetu से पीएमसीएच की दूरी जो है सा, सात किलोमीटर होगी और ये भी जो है दस मिनट के से पंद्रह मिनट के अंदर जो है तय कर ली जाएगी। इसमें जो भी सीरियस मरीज होगी उनके लिए बहुत राहत की बात होगी और उनके कई मरीजों की जान भी जो है वो इससे बच जाएगी। तक और आपको बता दें कि इससे Patna के लोगों के लिए भी जो है खोला गया है। ये j.psetu से लेकर जो एन एन सिन्हा इंस्टीट्यूट है वहां तक जो है यहाँ पे एक बनाया गया और उसके आगे पीएमसीएच तक है। हालांकि पीएमसीएच में जो है अभी जो है मरीजों के लिए ही जो है एंट्री होगा उस रास्ते से, क्योंकि अभी निर्माण काम जो है चल रहा है और कुछ दिन के बाद जो है वो आम लोगों के लिए भी जो है पीएमसीएच से एंट्री के लिए जो है खोल दिया जाएगा। हालांकि अभी जो है इस ये बहुत राहत की बात है, खास करके जो उत्तर बिहार के लोगों के लिए जो है जब Patna में जाम आए दिन जब वो आते थे जाम लग जाया करता था, जिससे उन्हें किसी भी काम में जो है घंटों लग जाते थे। जब अगर आपको बताएं कि उत्तर बिहार के लोग अगर दो से मुजफ्फरपुर या हाजीपुर से आते थे तो दो से तीन घंटे के समय उन्हें लगते थे, लेकिन जब Patna एंट्री होते थे तो उन्हें जाम के कारण जो है कई और घंटे लग जाते थे। ये जो दस पंद्रह किलोमीटर की दूरी थी उन्हें घंटों में जो है तय करना पड़ता था। इस तरह से जो है उसमें जो है अब उन लोगों को जो है राहत की बा, बात होगी और मिनटों में जो है अब लोग जो है Patna aims सहित आर ब्लॉक और Patna के जो विभिन्न इलाकों में जो है मिनटों में जो है वो जा पहुंच जाया करेंगे। आपको बता दें कि अटल जो पथ है, अटल सेतु पथ है, उसका भी जो है दो साल पहले जो उद्घाटन किया था और उससे भी जो है j.psetu से जो उत्तर बिहार के लोग आते थे तो उन्हें डायरेक्ट जो है आर ब्लॉक जाने के लिए जो है रास्ता जो है वो मात्र पांच से सात मिनट की दूरी लगता था कि मिनटों में वो पहुंच जाते थे। और अब जो है atalpath को भी जो है जेपी गंगा सेतु पथ जो है इससे भी जो है दोनों को अटैच कर दिया गया है। इससे तमाम जो उत्तर बिहार के लोग हैं जो Patna में आएंगे अपने काम के लिए, और चाहे वो पेशेंट को लेके आए या फिर अपने निजी काम से आएंगे, उन लोगों के लिए राहत की बात है। अब उन लोगों को जो है Patna में जाम नहीं मिलेगा। आपको बता दें कि फोर लेन के लिए जो है पुल करने ओवर एलिवेटेड पुल होगा और इसमें जो है गंगा के किनारे जब नदी में पानी होगी तो एक भव्य नज़ारा जो है लोगों को देखने को मिलेगा, Patna वासियों को खास करके। और लोग जो है इसमें जो है आपको बता दें कि कई जगह पे जो है वो जो दर्शक होंगे उनके लिए देखने के लिए व्यवस्था की गई है, और ताकि वो जो है गंगा के पानी के में जो है marinedrive का मजा जो है ले सकें। जी पल्लवी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।